bhediya film के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जिसे सुन के आप फिल्म को देखने के लिए और एक्साइटेड हो जाओगे। bhediya का वी एफ एक्स। डायरेक्टर हमेशा से वी एफ एक्स में कुछ करना चाहते थे, लेकिन उनको कोई नॉलेज नहीं था वी एफ एक्स के बारे में। तो पेंडेमिक में उन्होंने एक ऑनलाइन कोर्स किया वी एफ एक्स का, because जब वो bhediya की स्क्रिप्ट लिख रहे थे तो उनको आइडिया नहीं था कि इसकी शूटिंग कैसे करेंगे। वो किसी और पर डिपेंडेंट नहीं होना चाहते थे कि बाद में पता चले कि कुछ और का कुछ और ही शूट हो, हो रहा है। तो वो खुद बेसिक्स से सीखना शुरू किए और बहुत सारा वी एफ एक्स का नॉलेज उन्होंने पाया। और वी एफ एक्स बहुत चैलेंजिंग था शूट करने के लिए, जिसकी वजह से उनको एक्स्ट्रा दस से बारह दिन लग गए शूट को कंप्लीट करने को। उनकी पहली फिल्म स्त्री को सैंतीस डेज लगे, सेकंड फिल्म बाला को इकतालीस डेज और bhediya को तिरेपन डेज लगे शूट होने में। इन टोटल bhediya में around seven hundred to eight hundred V F X shots है। पहले डायरेक्टर को लगा कि एक सौ पचास से दो सौ शॉट्स में हो जाएगा, लेकिन उनके वी एफ एक्स सुपरवाइजर ने कहा कि नहीं होगा दो सौ शॉट्स में, और वो सही थे। आ, वो वी एफ एक्स को बनाने में और कंप्लीट करने में वन एंड हाफ ईयर्स का समय लगा। डायरेक्टर अपने वी एफ एक्स आर्टिस्ट को उतना टाइम देना चाहते थे जितना कि वो चाहे, और उनको कोई जल्दबाजी नहीं थी। उन्होंने कहा कि एक होता है कि जल्दबाजी में अपनी पिक्चर बना के अपनी वी एफ एक्स फिल्म नि, नि, निकालते हैं, और वो अपने प्रोड्यूसर्स को thanks करते हैं कि उन्होंने बोला कि उन, उन, उनको टाइम चाहिए वी एफ एक्स अच्छा लगने के लिए, नहीं तो ये फिल्म खराब वी एफ एक्स के साथ आएगी या बेसिक वी एफ एक्स के साथ आएगी। मुझे चाहिए कि अच्छे वी एफ एक्स हो और उसके लिए टाइम चाहिए। तो प्रोड्यूसर ने बोला ओके, और पूछा कितना टाइम चाहिए। फिर डायरेक्टर ने बोला आ, कि टू एंड हाफ ईयर्स, लेकिन एंड में वो वन एंड हाफ ईयर्स पे अग्री किए। और डायरेक्टर बोलते हैं कि वी एफ एक्स अपने घर के इंटीरियर जैसा होता है, जितना भी लगाओ कम लगता है। वो बहुत ही बारीक डिटेल्स के साथ जाना चाहते थे, उसके लिए बहुत टाइम लगता, लेकिन वो बहुत खुश है जो अभी वी एफ एक्स मौजूद है फिल्म में, और वो अपने वी एफ एक्स टीम को thanks बोलते हैं। bhediya फिल्म का वी एफ एक्स एक London based company M P C यानी मूविंग पिक्चर्स कंपनी ने किया है, और बेंगलोर में एक बहुत बड़ी टीम फिल्म के वी एफ एक्स के ऊपर काम कर रही है। Second fact, Bhediya in three D. वो विश करते हैं कि उनको पहले पता होता कि वो थ्री डी में भी इसको ला सकते हैं करके। ओरिजिनली ये फिल्म टू डी में आने वाली थी, आ, नहीं नहीं तो वो एक अलग स्टाइल के साथ शूट करते और कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स ऐड कर सकते थे। जब फिल्म एडिट हुई और बेसिक वी एफ एक्स के शॉट्स आए तो उनके टीम में बात हुई कि इसको एक बार थ्री डी में भी टेस्ट करके देख सकते हैं क्या। फिर उन्होंने उनकी थ्री डी टीम को बुलाया, उन्होंने फुटेज देखा और बोला कि ये ये तो पूरा थ्री डी फिल्म है, इसको तो करना ही चाहिए। लेकिन डायरेक्टर वरीड थे थ्री डी के डार्कनेस की वजह से, लेकिन उनकी टीम ने उनको कन्विंस कर, कर लिया और फिल्म अभी थ्री डी में भी आ रही है। तीसरा fact, Bhediya making challenge. Director बोलते हैं कि हाँ, हमारा bhediya करेक्ट दिखना चाहिए। I don't want कि ऐसा bhediya दिखे जो हाइट में दस फीट ऊंचा हो और बहुत ही बड़ा हो। आ, मेरा ऐसा था कि जब मैं इस bhediya को देखूं तो मैं ये कैरेक्टर से कनेक्ट कर पाऊँ। मैं चाहता था कि ये ये लगे कि ये मेरे ही जंगल का प्राणी है। सो आ, मेरा और वी एफ एक्स टीम का ये चैलेंज था कि आ, कितना क्लोज टू रियल bhediya बनाएंगे उतना लगेगा मुझे कि हम नेचर के करीब आ गए हैं और हमने वही कोशिश की है। फोर्थ फैक्ट, varun dhawan की कास्टिंग। varun dhawan की कास्टिंग का आइडिया bhediya फिल्म के प्रोड्यूसर्स के दिमाग में पहले आया। amar kaushik और वरुण की पहली बात हुई थी कि कोई तो फिल्म करते हैं फ्यूचर में। जब डायरेक्टर ने अपने प्रोड्यूसर्स को फिल्म का वन लाइन आइडिया सुनाया तब प्रोड्यूसर्स ने इमीडिएटली वरुण को फोन किया और वरुण ने फोन पे बोला कि मैं दो घंटे में आ रहा हूँ आपके पास, और वरुण वन एंड हाफ आवर्स में आ, आ भी गए थे। और फिर एक छोटा नरेशन के बाद, जो कि फिल्म में अभी है ही नहीं है भी नहीं, वो कहानी सुनने के बाद वरुण सेठ चलो कर, करते हैं। फिर डायरेक्टर एंड राइटर ने स्क्रिप्ट पे काम करना शुरू कर दिया और वो फिल्म को पहले पेपर पे करेक्ट हो जाए ये चाहते थे। वो एक्टर आ, आ गया है, उसकी खुशी होनी नहीं चाहिए, we need to make a film perfect. और फिर एक साल तक वो फिल्म के स्क्रिप्ट के ऊपर काम करते रहे और फिर एक साल के बाद उन्होंने वरुण को फिल्म की स्क्रिप्ट सुनाई। जी हाँ, फिल्म के स्क्रिप्ट को लिखने में एक साल का समय लगा। वो एक साल अस, असल में टू एंड हाफ ईयर्स हो जा हो जाता अगर कोरोना नहीं होता तो। उनको टाइम मिला लिखने के लिए, इस इसके लिए एक साल में स्क्रिप्ट पूरी हो गई। डायरेक्टर बोलते हैं कि आ, सबको और वरुण को लगता है कि वो कॉमेडी में अच्छे हैं और वो अच्छे हैं भी, लेकिन वरुण सबसे बेस्ट जो है वो ड्रामा, थ्रिलर या सस्पेंस वाली ऐसी फिल्म फिल्मों में आ, लगते हैं। लेकिन जो उसने bhediya में एक्सप्लोर किया है ना, वो वरुण को मैं देखना चाहता हूँ। वरुण के लिए ये एक नया चैलेंज था और उसने कुछ अलग करने की कोशिश की है। वरुण ने एक नया साइड डिस्कवर किया है इस फिल्म में। नेक्स्ट फैक्ट, kriti sanon की कास्टिंग। kriti sanon की कास्टिंग में जब कृति ने स्त्री में आओ कभी हवेली पे वाला सॉन्ग परफॉर्म किया था तब उनकी बात डायरेक्टर से हुई थी और तब डायरेक्टर ने डिसाइड किया था कि कृति के साथ उन उनको काम करना है, because कृति उनको एक फैबुलस एक्टर लगे और जितना बोलो उससे भी ज़्यादा परफेक्ट अपना काम कर, करती है। और जब कृति को पता चला कि bhediya के बारे में तो उन्होंने कहा कि मुझे करने दो, ये फिल्म अच्छी है, लेकिन डायरेक्टर सेड कि मुझे आपके साथ दूसरी फिल्म करनी है, लेकिन कृति सेड कि वो वो भी करेंगे लेकिन ये वाली भी करते हैं। फिर डायरेक्टर ने ठीक है बोल दिया। फिर जब उनको स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट सुनाई तो बहुत सारे सवाल थे। फिर डायरेक्टर को लगा कि ये इतने सारे सवाल क्यों पूछ रही है। बाद में जब amar kaushik ने अपने डायरेक्टर के से कहा कि ये इतने सारे सवाल पूछ रही है तो बातों बातों में उनको रियलाइज़ हुआ कि कृति के सारे सवाल कर करेक्ट है थे, जिसकी वजह से स्क्रिप्ट को एक नया और अच्छा ड्राफ्ट दिया, यानी स्क्रिप्ट को और अच्छा बनाया कृति के सवालों ने। फिर स्त्री टू के बारे में, जिस दिन से स्त्री रिलीज हुई है तब से लोग पूछ रहे हैं कि स्त्री का सीक्वल कब बना रहे हो। मैं मेरा ऐसा था कि कोई बोल रहा है पैसे कमाएंगे, ओपनिंग मिलेगी, इसके चक्कर में अगर मैंने सेकंड पार्ट बनाऊंगा तो वो मुंह के बल गिरेगी, लेकिन जब तक करेक्ट स्क्रिप्ट एंड स्टोरी मिलेगी नहीं तब तक नहीं। सेकंड पार्ट फर्स्ट पार्ट से नेक्स्ट लेवल होना चाहिए। आपका क्या कहना है इन फैक्ट्स के बारे में और क्या क्या आप bhediya के लिए एक्साइटेड हो, हमें कमेंट्स में लिख के जरूर बताइएगा। और please subscribe to the channel और press the bell icon for more awesome videos like this. You can follow me my social media handles, links are given in the description below for all the latest updates regarding films, movies and T V shows. और यहाँ पे आप दूसरे वीडियोस भी देख सकते हैं। So thank you for watching and I will see you again in the next video. Till then, bye bye.